सब्सक्राइब कीज़े टैक सपोर्ट दी इन्वेंटर चैनल को और नोटिफिकेशन अपने इंबॉक्स में लेने के लिए बैल आइकन को फ्रेस कि ऐसे कुछ देखने को मिलता है अगर पीछे की तरफ देखें तो यहां पर मेंचन कर रहा है नोकिया 3 के बारे में यहां पर इसके बारे में बात कर रही है लुमिनियम का फ्रेम है पांच इंच्ट का पोलराइज डिस्प्ले है आट मेंगा पिक्सल का आटो फोकस फ्रेंट और रेर कैमरा है वोल्टी ही रेडी फोन है यह कौड को प्रोसेसर 2GB रैम और 16GB इंटरनल मेंडरी आपको यहां पर देखन वहां पर जब दोस्तों मैं इसको मेरह ंकॉढ शान लेने गया था मेरा भाई जब उसको लेने गया था तो उन्होंने बुल आप इसको खोल किछ करना car take on तो उनको हमें specifically बोलना बड़ा कि नहीं हमें नहीं चेक करना ओल्राइट दोस्तों ये है Nokia 3 मैंने black color मंगाया था दोस्तों मुझे black color से बड़ा प्यार है मुझे black color personally मुझे बहुत अच्छा लगता है इसको 2 minute side रखते हैं बाकी box contents को फटा फट देख लेते हैं यहां तो दोस्तों ओके यहां भी कुछ है SIM ejector tool और कुछ safety manual दे रखी है यहां पर और इसमें चेक करें फटा फट ओर्राइट दोस्तों यहां पर आपको मिलता है charger तो charger की output rating देख सकते हैं DC 5 volt 1 ampere so काफी slow charger यहां पर आपको देखने को मिलेगा उसके लावा दोस्तों यहां आपको कुछ in-ear type headphones मिलते हैं और यहां दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे normal headphones हैं यह और आपको microphone support भी दिया गया है और यहां पर दोस्तों आपको एक micro USB cable charging data cable दे रखी है यहां यह देख सकते हैं आप दोस्तों micro USB cable है concentrating back on the device so इसको packet में से मैं यहां से निकाल लेता हूँ all right so यह है दोस्तो Nokia 3 so कफी sleek design है and looks very premium for sure so right दोस्तों पीछे यह प्लास्टिक लग रहा है मुझे राइट अवास से ही प्लास्टिक लग रहा है but sides right sides में metal आपको देखने को मिल जाएगा so right दोस्तों फटाफट boot up कर लेते हैं boot कर लेता हूँ मैं इसको यहां पर right side में power button दिया गया है उससे काफी जादा time लिया है दोस्तों इसने boot करने में so right आप देख सकते हैं यहां पर different options आ रही है all right यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको local language support भी दिया गया है काफी अच्छी बात है so far and far दोस्तों मैं इसको setup कर लेता हूँ और उसके बाद मैं दूँगा इस phone का overview so right दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं मैंने setup कर लिया है इस phone को and एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा देख लीजिए जियो यहां पर चल रहा है बहुत अच्छे से geosim डला हुआ है 4G आप देख सकते हैं यहां लिखा हुआ रहा है and full networks है so for sure यह वोल्टी इस support करता है यहां पर दोस्तों यहां पर अगर इस product के physical overview की बात करूं मैं उपर की तरफ आपको मिलता है 8MP का front facing camera with f2.0 aperture and 1 यह autofocus camera है इसके साथ आपको दिया गया है earpiece और उपर की तरफ आपको proximity sensor और ambient light sensor भी मिल जाएगा उसके नीचे आएंगे दोस्तों तो आपको यहां पर 5 inch की screen मिलती है यहां पर screen to body ratio है 67.3% यह एक 720p यानिकि यह HD display है full HD display नहीं है और इसकी pixel density है 294 pixel per inch surely यहां पर एक तरह की corning gorilla glass protection दे रखी है but that is unspecified दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे तो आपको मिलती है यह backlit keys यहां पर आप देख सकते हैं यह capacitive keys हैं यहां पर जैसे ही आप इसको use करते हैं तो आपको एक तरह का haptic feedback देखने को मिलेगा और right side में दोस्तों आएंगे तो आपको मिलते हैं volume rocker keys and power button दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे यहां पर आपको देखने को मिलेगा speaker यहां पर दिया गया है charging port and primary microphone और दोस्तों ऊपर की तरफ देखते हैं तो यहां पर आपको 3.5 mm headphone jack मिलता है secondary microphone with active noise cancellation and यहां पर दोस्तों आपको 2 card slot दिये गये हैं यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा यह बला जो slot है यह है dual SIM card slot यहां पर आप 2 SIM यूज़ कर सकते हैं and surely SIM card volte support करता है यहां पर geosim भी काम करेगा और इसके इलावा यहां पर आपको dedicated memory card slot आपको देखने को मिल जाएगा and अगर दोस्तों पीछे आए तो पीछे आप देख सकते हैं यहां पर दिया गया है Nokia का branding लिका है designed by HMD Global and यहां पर दोस्तों दिया गया है rear camera 8 megapixel का rear camera है एक LED flash दी गई है and यहां पर जो aperture आपको मिलता है वो है F2.0 दोस्तों यहां पर software experience के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं आपको stock android experience यहां पर देखने को मिल जाएगा और अगर software version के बारे में बात करें तो यहां पर आपको android nougat exactly देखने को मिलता है android 7.0 यहां पर अभी दिया गया है so latest android नहीं है यहां पर but surely यहा पर updates आती रहेंगी Nokia का कहना है they will be very active on giving the update on their mobiles और उसके लावा दोस्तों यहां पर अगर हम बात करें settings आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेंगी 2GB RAM के साथ यह phone आता है और उसके लावा यहां पर आपको करीब 16GB के internal memory देखने को मिल जाएगी adaptive brightness का भी आपको option यहां देखने को मिल जाएगा so अगर phone में डले हुए apps के बारे में बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं यह सारी apps यहां पर आपको देखने को मिलेंगी Google suit apps सारी यहां पर आपको मिलती है और यहां पर आपको FM radio भी मिल जाएगा और अगर मैं इसमें लगे processor के बारे में बा ग्राफिक सपोर्ट मिलता है वो मिलता है माली T720 से अगें 16GB इंटरनल मेंबरी है इस फोन की 2GB RAM है यहां पर आप 256GB तक का कार्ड लगा सकते हैं सुराइज दोस्तों आई इसमें लगे रहें यहां पर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं front mode के लिए timer mode दिया है यहां पर flash option है और HDR और अगर हम settings की तरफ चलें दोस्तो settings कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएंगी and अगर video quality की दोस्तो अगर हम बात करें तो यह options आपको video quality में मिल जाएंगे so even 1080p video recording भी आपको यहां पर देखने को नहीं मिलेगी अगर दोस्तो modes के बारे में बात करें तो यह सारे modes आपको देखने को मिलते हैं panorama, beautify and photos mode यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा so यहां पर दोस्तों मैं आपको picture click करके दिखाता हूं and देखते हैं right so काफी जल्दी picture click हो रही है so let us see the autofocus of this camera so right दोस्तों यह आप देख सकते हैं autofocus किस तरीके से यहां पर काम कर रहा है camera मुझे average ही लग रहा है यहां पर देखने में so let us see the picture here आप देख सकते हैं थोड़ी सी blurred photo यहां पर आपको देखने को मिल रही है so right दोस्तों मेरे opinion में 9,700 काफी ज्यादा प्राइस है इस फोन का जितनी यह आपको performance देर आए उससे ज्यादा इसका प्राइस है surely इससे better option है Redmi 4 यहां पर अगर हम इसको compare करते हैं with respect to the performance and with respect to the camera surely अभी आगे आने वाले time में मैं और test perform करूंगा so we'll have a complete idea about this device so यहां पर दोस्तों मैं इसको conclude करता हूँ अगर आप और कुछ जानना चाते हैं इस फोन के बारे में आप surely उसको comment section में mention करिये मैं personally उसको reply करूंगा and we'll try to perform that test also अगर आप मेरे चानल को पहली बार देख रहे हैं तो आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर सकते हैं